Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ किचन रिलेटेड कुछ टिप्स। ये टिप्स मेरी किचन में तो मेरी काफ़ी मदद करती हैं और उम्मीद करती हूँ आपके लिए भी आपकी किचन में हेल्प करेंगी। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
टिप नंबर वन मेरी है चिमनी को क्लीन करने को लेकर। चिमनी जब भी हम क्लीन करते हैं, चाहे हम वीकली बेसिस पे ही क्यों ना करें, इसमें ऑयल का काफ़ी डिपोजिशन हो जाता है, इसकी वजह से ये ग्रीसी हो जाती है। अगर आप डायरेक्टली अपने किचन टावल से इसको क्लीन करेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा ग्रीसी हो जाता है, तो आपका किचन टावल भी गंदा ना हो। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इस तरह से जो ये पॉली बैग्स आते हैं कपड़े वाले, इनका एक छोटा सा पीस या छोटे छोटे पीस बनाकर रख लीजिए। जब भी आपको वाइप करना है, बस इस पर अपना लिक्विड लगाकर आप अपनी चिमनी को वाइप कर सकते हैं और इसको आप यूज़ करके थ्रो कर सकते हैं और आपके जो किचन टावल हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रीसी नहीं होंगे। ये देखिए, मैं रोज़ इस पर कपड़ा मारती हूँ और कपड़ा मारने के बाद ये हाल देखिए आप, कितनी ज़्यादा इसमें ग्रीस आ गई है। तो अगर ये सारी ग्रीस आपके कपड़े पर आएगी तो वो कपड़ा फिर आपका और जगह लगेगा और उससे सारी ग्रीस आपके किचन में, स्लैब में फैल जाएगी। तो इस तरह से सिंपल एक छोटा सा पीस आप बना लीजिए, पहले उससे हल्का सा वाइप कर लीजिए और उसके बाद फिर आप किसी भी किचन टॉवल से अपनी चिमनी या फिर सरफेस को क्लीन कर सकते हैं। इस तरह से आपका जो कपड़ा है वो ग्रीसी नहीं होगा और आपकी चिमनी भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। तो सिंपल सी टिप है, आप इसे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप भी वेट लॉस के लिए एक अच्छा सा ड्रिंक ढूंढ रहे हैं जो कि फ़ैट कटर की तरह काम करे, तो ये ड्रिंक आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन हीटअप किया है, इसमें मैंने डाला है एक कप पानी। पानी जैसे ही हल्का सा गर्म होता है, इसमें मैंने एक टुकड़ा हल्दी का डाल दिया है, साथ ही सिनेमन स्टिक और मैंने अदरक डाला है। इसमें आप सौंफ डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने मेथी का यूज़ किया है। मैं डिफरेंट डेज़ पर डिफरेंट चीज़ें इसमें ऐड करती हूँ। तो अगर सौंफ डाल रहे हैं तो आप फिर मेथी नहीं डालें या फिर आप जीरा डाल सकते हैं। इस तरह से आप अल्टरनेटिव डेज़ पर इसको चेंज कर सकते हैं। तो आज मैं मेथी के साथ बना रही हूँ और ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो उन तीन चीज़ों के साथ भी इस ड्रिंक को बना सकते हैं। इसको थोड़ी देर करने देना है, जब ये थोड़ा सा इसमें अच्छा सा कलर आ जाए, इसके बाद आप इसको ले लें किसी भी ग्लास या कप में।
और अब ये ड्रिंक हमारा ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। लास्ट जो इंग्रेडिएंट है वो जाएगा इसमें एप्पल साइडर विनेगर, जिससे इसकी गुडनेस और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग फैट कटर की तरह काम करता है। यहाँ पर आप देखेंगे इसका कलर एकदम चेंज हो जाता है जैसे ही आप इसमें एप्पल साइडर विनेगर डालेंगे। ये एकदम बिल्कुल वाइट हो गया है येलो से। तो ये हमारा ड्रिंक रेडी है। आप इसको गरम-गरम सिप सिप करके पिएँ और काफ़ी इफ़ेक्टिव है। आप इसको रेगुलर बेसिस पे पियेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा इसके हेल्थ बेनिफिट नज़र आएंगे। अगर आपको भी प्रॉब्लम होती है कि इंस्टेंट पॉट में जो भी खाना हम बनाते हैं उसकी स्मेल रह जाती है, तो उसको दूर करने के लिए सिंपल सी टिप मेरे पास है। यहाँ पर आप क्या करें, जब भी आप इंस्टेंट पॉट को क्लीन करके रखें तो इसका लिड इस तरह से ओपन रखें, यानी कि इसको कवर करके लॉक करके नहीं रखें। उससे क्या होता है, जो भी खाना इसमें बना होता है क्लीन होने के बाद भी उसकी जो स्मेल है वो कहीं ना कहीं गास्केट में या फिर पॉट में रह जाती है। और अगर आप इसको लॉक करके रखेंगे तो वो सारी इसके अंदर लॉक हो जाएगी। आप इसको इस तरह से ढक्कन को उल्टा करके रखें, इसकी गास्केट भी हटा सकते हैं। इसको क्लीन करने के बाद भी स्मेल रहती है कई बार, तो अगर आप नहीं चाहते कि उस तरह की स्मेल आपके नेक्स्ट टाइम की कुकिंग में आए तो आप इस तरह से लिड को रखें उल्टा, और इससे पॉट में भी इसमें एयर जाती रहेगी, तो एयर सर्कुलेशन की वजह से जो भी स्मेल है वो नेक्स्ट टाइम कुकिंग में आपको फील नहीं होगी। जब भी हम अपना मसाला पॉट रिफ़िल करते हैं तो जब क्लीन रहता है आपका पॉट, उस टाइम पे ही आप कोई शीट नीचे बिछा दें, इसके कोई टिश्यू पेपर बिछा सकते हैं या फूड रैपिंग शीट बिछा सकते हैं। इस तरह से क्या होता है, जब भी हम जल्दी में कुछ मसाला निकालते हैं, अगर वो थोड़ा बहुत गिर भी जाता है तो वो उस पेपर के ऊपर गिरेगा और आपको फिर ये पेपर बदलना काफ़ी ईजी हो जाता है। तो इस तरह से आप अगर रखेंगे इसके नीचे तो आपका जो मसाला डिब्बा है वो आपको फ्रिक्वेंटली क्लीन नहीं करना पड़ेगा। नेक्स्ट आपने देखा होगा कि जो मसाला डिब्बा स्टील के होते हैं उनके नीचे इस तरह से रस्टिंग आ जाती है अगर आप इसमें नमक रखें। मैं काफ़ी टाइम से रखती थी इसी तरह से नमक, और हर बॉक्स में थोड़ी-थोड़ी सी रस्टिंग आ रही थी, तो मैं नहीं समझ पा रही थी किस वजह से ये रस्ट हो रहा है, बट ये नमक की वजह से होता है। तो आप मेक श्योर करें कि नमक कभी भी स्टील के मसाला बॉक्स में नहीं रखें, उसकी वजह से स्टील में रस्टिंग हो जाती है। मैं इस तरह के सिरेमिक बॉक्स में अब रखने लगी हूँ एक साल से, तो ये देखिए आप नीचे बिल्कुल भी इसमें रस्टिंग नहीं है और नमक भी काफ़ी अच्छे से फ्री फ्लोइंग रहता है, यानी कि उसमें पानी जैसा कुछ हो जाता है ना कई बार, वो नहीं होता है। साथ ही स्टील का चम्मच कभी भी आप नहीं रखें नमक में, इसके लिए आप वुडन स्पैचुला ले सकते हैं। स्टील में भी आप देखेंगे अगर चम्मच आप छोड़ दें नमक में तो उसमें रस्टिंग आने लगती है। या तो आप सिरेमिक का ही स्पून ले लें या वुडन का स्पून ले लें, या फिर अगर नहीं है तो प्लास्टिक का स्पून भी अच्छे से काम करता है इसमें, तो आप ये फॉलो कर सकते हैं। आप में से काफ़ी लोग ये चीज़ फॉलो करते होंगे लंबे टाइम से, बट जो लोग नए हैं उनके लिए ये टिप काम आ सकती है।
नेक्स्ट टिप मेरी है साबूदाना को आप किस तरह से परफेक्टली सोक कर सकते हैं ताकि हर एक दाना खिला खिला रहे, अच्छे से सोक भी हो जाए और स्टिकी भी ना रहे। तो उसके लिए आप जो भी साबूदाना ले रहे हैं, क्योंकि जो साबूदाना होता है उसमें स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको दो तीन बार वॉश करना बहुत ज़रूरी है। आप इसको तब तक वॉश करें जब तक कि उसका पानी बिल्कुल क्लियर नहीं हो जाता। तो यहाँ पर मैं ये इस तरह का स्ट्रेनर यूज़ करती हूँ जिसके नीचे बाउल है। तो स्ट्रेनर में साबूदाना मैंने ले लिया है। उसके बाद इस पानी में मैं दो तीन बार इसको अच्छे से क्लीन करूँगी। इसको आप रनिंग वाटर के साथ भी क्लीन कर सकते हैं। तो इसमें से आप पहले देखेंगे कि इस पानी काफ़ी मिल्की रहता है और दो तीन वॉश के बाद आप देखेंगे कि पानी थोड़ा सा क्लीन होना शुरू हो जाता है। इस तरह से इसका जितना भी स्टार्च है वो निकल चुका है और अब ये सोक करने के लिए रेडी है। तो ये देखिए इसी जाली में मैं इसको सोक करने वाली हूँ। जाली में सोक करने से क्या होता है कि इसमें जो नीचे जो बाउल है उसमें जो भी पानी है, अगर उसमें आप ज़्यादा भी पानी भर देते हैं तो उसकी वजह से साबूदाना बहुत ज़्यादा स्टिकी नहीं होता है, बल्कि उसको जितना पानी चाहिए उतना ही वो एब्जॉर्ब करता है। तो यहाँ पर देखिए बोल मैंने इस तरह से रख दिया है। अब इसके ऊपर बिल्कुल अंदाजे से एक कप पानी मैं डाल दूँगी ताकि बस ये साबूदाना नीचे पानी को टच करते रहें। बस इतना ही पानी इसमें ऐड करना है। इस तरह से साबूदाना काफ़ी अच्छा और खिला खिला रहता है। इसको आप तीन से चार घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दें। बीच बीच में चेक करते रहें, अगर पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया है नीचे तो थोड़ा सा पानी और डाल दें। तो इस तरह से दो से तीन घंटे में साबूदाना बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट हो जाता है। तो देखिए बीच में मुझे पानी लगा, इसमें कम हो गया तो मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है और बस इतना ही पानी रखा है कि साबूदाना नीचे पानी से टच हो रहा है। इस तरह से तीन घंटे में साबूदाना फूल कर रेडी हो जाता है और इससे जो भी आप खिचड़ी बनाएं या साबूदाना वड़ा बनाएं वो बहुत ही खिला खिला बनता है। तो इस तरह से सिंपल सी टिप है, आप फॉलो कर सकते हैं। और ये देखिए साबूदाना कितना यमी लग रहा है, खिला खिला। तो ये थी मेरी आज की कुछ KITCHEN TIPS. उम्मीद करती हूँ आपके लिए हेल्पफुल रही होंगी, आपको पसंद आई होंगी। अगर आपको पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.